बता दें आपको कि दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवानों का प्रदर्शन लगातार जारी है और पहलवानों के समर्थन में उतर आई हैं अब खाप पंचायतें भी। साथ ही किसानों ने भी पहलवानों का समर्थन कर दिया है। पहलवानों को समर्थन देने राकेश टिकैत भी पहुंच गए जंतर मंतर। इस बीच बृजभूषण शरण की गिरफ्तारी की मांग तेज हो गई। ये आप बड़ा अपडेट देख रहे हैं अपने टीवी स्क्रीन पर। पहलवानों के समर्थन में खाप पंचायतें भी उतर आई हैं। तमाम किसान नेता और किसान भी पहलवानों के समर्थन में सामने आ गए। किसानों ने भी पहलवानों का समर्थन कर दिया। इस बीच किसान लीडर राकेश टिकैत पहलवानों के बीच पहुंचे जंतर मंतर। पहलवानों को समर्थन देने के लिए राकेश टिकैत ने अपनी मौजूदगी दर्ज कराई जंतर मंतर पर। तो बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी की मांग इस बीच तेज हो गई है। इस्तीफा भी मांगा जा रहा है बृजभूषण शरण सिंह का। इस बेहद अहम खबर पर मेरी साथी अवंतिका मेरे साथ बनी हुई हैं। अवंतिका का रुख करेंगे यहाँ पर तमाम अपडेट्स के लिए और इस खबर की गहराई तक जाने के लिए। अवंतिका, हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे पहलवान अपनी जिन मांगों को लेकर जंतर मंतर पर डटे हुए हैं, ये विस्तृत होता जा रहा है। ये मामला पहलवानों का धरना वसी होता जा रहा है। हरियाणा और पंजाब की भी खाप पंचायतें, किसान लीडर भी पहलवानों के समर्थन में अब खुलकर सामने आ रहे हैं। क्या किसान आंदोलन जैसी ये तस्वीर जंतर मंतर पर एक बार फिर बनती हुई नजर आ रही है अवंतिका?
बिल्कुल देखिए मुमताज, इस समय जाहिर तौर पर समर्थन जो है वो भरपूर मिल रहा है किसानों को, आ, किसानों का इस समय खिलाड़ियों को, और न सिर्फ किसानों का बल्कि खापे जो है, खाप पंचायतों के प्रतिनिधि वो भी लगातार जंतर मंतर कूच कर रही हैं। साथ ही साथ देखिए राजनेताओं का समर्थन भी, राजनीतिक पार्टियों का समर्थन भी इस समय पहलवानों को मिल रहा है, खिलाड़ियों को मिल रहा है। लेकिन इसके साथ ही साथ देखिए भारी संख्या में अभी लोग जो है, किसान हो चाहे खाप पंचायतों के प्रतिनिधि हो, ये दिल्ली कूच कर रहे हैं। दबाव तो कहीं ना कहीं एक बनेगा सरकार के ऊपर, लेकिन इस समय इतना जरूर है कि अभी जो समर्थन दिया जा रहा है ये सांकेतिक है, यानी कि सिर्फ एक दिन के लिए समर्थन देने जाते हैं फिर वापस लौट जाते हैं। इसलिए जो आपने सवाल किया कि क्या किसान आंदोलन वाली जो स्थिति है वो अभी बनने वाली है, तो किसान आंदोलन के समय पक्के मोर्चे लगाए गए थे। हालांकि इस बार जंतर मंतर पर ऐसा नहीं देखा जा रहा है। जो पहलवान बैठे हुए हैं वो ही लगातार कांस्टेंट बैठे हुए हैं, जंतर मंतर पर अपना धरना दे रहे हैं, लेकिन उनके अलावा उनके समर्थन में जितने भी लोग पहुंच रहे हैं, चाहे राजनेता हो, चाहे किसान हो, चाहे फिर इसमें खाप चौधरी हो, तो हर रोज पहुंच रहे हैं और उसके बाद एक दिन के समर्थन के बाद वो वापस भी लौट रहे हैं। आज यही स्थिति इस दिल्ली बॉर्डर पर भी देखने को मिली। दरअसल जिस तरह से जानकारी है मुमताज की, पंजाब से महिलाओं के साथ में एक जत्था जो है वो दिल्ली के जंतर मंतर के लिए कूच करके गया था, उन्हें रोक दिया गया पहले बॉर्डर पर, सिंघू बॉर्डर पर, टिकरी बॉर्डर पर, लेकिन वहां पर उनकी ओर से जब कहा गया कि ठीक है रोक दिया है तो हम यहीं पर रुक जाएंगे, उसके बाद में हालांकि जब स्थिति थोड़ी सी बिगड़ती हुई सी नजर आई तो उसके बाद रास्ते खोले भी गए और जंतर मंतर जाने की अनुमति दी भी गई, क्योंकि कहीं ना कहीं देखिए डर ये है, आ, कह, कह सकते हैं कि इस समय क्योंकि एक दिन का ये धरना है, कहीं ऐसा ना हो कि अगर रोक दिया बॉर्डर पर ही तो पक्के मोर्चे लगाने शुरू हो जाएं, तो इसलिए रोका नहीं जा रहा है।
हम्म जी हाँ जी मामला रोजाना बढ़ता जा रहा है अवंतिका, रोजाना पहलवानों के समर्थन में लोग सामने आ रहे हैं और ये मामला रोज हर दिन से ज्यादा सुर्खियां बटोर रहा है। अवंतिका बनी रही हमारे साथ, एक बड़ा अपडेट है जो अपने दर्शकों तक हमें पहुंचाना है। बता दें आपको कि जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना पंद्रहवें दिन भी जारी है और कई रियासतों की खाप पंचायतें जंतर मंतर पहुंच गई हैं। खाप पंचायतें और किसान संगठन आज यहां महापंचायत करने वाले हैं और महापंचायत करके आगे की रणनीति तैयार की जाएगी। तो अवंतिका, अब महापंचायत का मंसूबा है किसानों और खाप पंचायतों का, जंतर मंतर पर ही ये महापंचायत की जाएगी और आइंदा की आगे की हिकमत अमली, आगे की रणनीति बनाई जाएगी इस महापंचायत में। कुल मिलाकर अवंतिका इस मामले को लेकर काफी ज्यादा संजीदा नजर आ रहे हैं। खिलाड़ियों के साथ साथ खाप पंचायतें भी, किसान भी, समाज के दूसरे तबके भी और अपोजिशन जमातों का भी साथ मिल रहा है खिलाड़ियों को उनके इस आंदोलन में। तो आज महापंचायत भी है, बहुत मुमकिन है कि कोई ठोस और बड़ा फैसला आज महापंचायत में लिया जाए।
बिल्कुल, देखिए मुमताज, अब इतना भी है कि ये जो पहलवानों का धरना जो दिल्ली के जंतर मंतर पर शुरू हुआ, ये सिर्फ जंतर मंतर तक नहीं सिमट गया है, बल्कि देश में अगर आप देखें, इससे पहले हमने देखा हरियाणा के अंदर टोल भी फ्री कराए गए थे इस विरोध में, जो कि जिस तरह से खिलाड़ी बैठे हुए हैं, बृजभूषण की गिरफ्तारी नहीं हो रही है तो उसका विरोध करते हुए टोल भी फ्री कराए गए थे। कैंडल मार्च जो है वो अब निकालने शुरू हो गए हैं। लेकिन इसके साथ ही साथ महापंचायत जो आज हो रही है, इस महापंचायत में किसान नेता राकेश टिकैत, उनके भाई नरेश टिकैत और दूसरे किसान संगठन जो हैं, यहाँ तक कि पंजाब से जोगिंद्र उग्राहां जो है वो अपने समर्थकों के साथ में पहुंचे हैं। तो यहाँ पर किसान जो है वो भारी संख्या में जुटे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि जब हमें जरूरत थी तो यही पहलवान थे, यही लोग थे जो हमारे समर्थन में भी आए थे, और अब उनको जरूरत है तो हम बेटियों के साथ खड़े हैं। साथ ही साथ खाप चौधरी जो है वो भी लगातार इस समय पहुंचे हैं। तो महापंचायत के अंदर जो एक बड़ी बात कही जा रही है कि कोई बड़ा फैसला लेने की तैयारी है, हो सकता है कि इसमें बहिष्कार की बात भी कही जाए।
जी जी आ, बिल्कुल अवंतिका, इस पर हमारी और आपकी चर्चाएं जारी रहेंगी। एक और बड़ा अपडेट हमारे पास अपने दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। दिल्ली पुलिस ने किसानों को दिल्ली में एंट्री करने के लिए इजाजत दे दी है और बस और गाड़ियों में सवार होकर जंतर मंतर की तरफ किसान बड़ी तादाद में रवाना हुए हैं। इस बीच पंजाब से भी भारी संख्या में बसों में भरकर किसान जंतर मंतर रवाना हुए हैं। भारतीय किसान यूनियन एकता उग्राहा संगठन से भी जुड़े किसान रवाना हो गए हैं। 11 से 18 मई तक देश भर में प्रदर्शन भी किया जाएगा, ये कहना है जोगेंद्र उग्राहा का। बृजभूषण शरण की तुरंत गिरफ्तारी की मांग है और जोगेंद्र उग्राहा ने यह भी कहा कि किसान आंदोलन की तरह ये हालात इसी तरह के बन सकते हैं अब पहलवानों की मांगों को लेकर भी।
अगर सरकार रोक लेती तो शायद हो सकता आज हम ना जाते, इधर नाके वगैरह लगाए हुए थे। लेकिन हमारा आज एक दिन का प्रोटेस्ट है, एक दिन के लिए हम लोग आए हुए हैं। आज का प्रोटेस्ट हमारा एक दिन का है। आगे अगर सरकार ने इस मसले को हल ना किया तो आगे सोचा जाएगा।
झड़प भी हुई है महिलाओं की यहाँ दिल्ली पुलिस के साथ, रोका गया तो नाके तोड़ दिए, किसान आंदोलन जैसे हालात हो गए थे।
देखिए देखिए सरकार अगर रोकेगी तो ऐसा तो होगा फिर। जब जबर किसी बात जबर करने के बाद उसके बाद दोषी को सजा देने के लिए सरकार तैयार नहीं है, उनको पकड़ने के लिए तैयार नहीं, उसका ओहदा खर्च करने के लिए तैयार नहीं है, उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं, तो ऐसा तो होगा।
तो अवंतिका, आपने भी देखा कि किस तरह से अभी आगे भी इस आंदोलन को अपने अपने अंदाज में आगे ले जाकर जाने की बात की जा रही है अलग अलग संगठनों की तरफ से। इस बीच अवंतिका, आज एक वीडियो रिलीज किया है इस मामले में आरोपी Brijbhushan Sharan singh ने। अपने इस वीडियो के जरिए बृजभूषण ने कहा कि मैं आपके जूनियर बच्चों की लड़ाई लड़ रहा हूं। उसके अलावा भी अपने इस वीडियो में बृजभूषण ने कई और बातें कही। उन्होंने ये भी कहा कि ये कहानी क्यों बनाई गई, ये भी आगे सामने आ जाएगा। इस वीडियो के जरिए क्या कहना चाहते हैं बृजभूषण?
देखिए, जाहिर तौर पर बृजभूषण मुमताज शुरुआत से ही ये बात कह रहे हैं कि उनके ऊपर जो आरोप लगे हैं वो सरासर निराधार हैं। इससे पहले उन्होंने एक और वीडियो जारी किया था। ये जब अब दोबारा से ये पहलवानों का जो धरना 2.0 शुरू हुआ है उसके बाद में उनका हाल ही में एक और वीडियो सामने आया था जिसमें बहुत ही निराश से बृजभूषण नजर आ रहे थे और एक कविता के माध्यम से उसके बाद कुछ बातें कहकर उन्होंने अपनी व्यथा जो है वो सुनाने की कोशिश की थी। कहा था कि जिस दिन लगेगा कि जिंदगी में बेचारा हो गया हूँ या लाचार हो गया हूं तो ऐसी जिंदगी से बेहतर मैं मौत पसंद करूंगा। और आज भी उनकी ओर से कविता सुनाई गई, उसके बाद में जो बातें उनकी ओर से कही गई हैं, वो ये बात पहले भी मीडिया के सामने उन्होंने एक और बात ये कही थी कि मैं आने वाले भविष्य के लिए या पहलवान परिवार परिवारों से अपील की थी कि आपके बच्चों के लिए लड़ाई में लड़ रहा हूं। इस बार भी देखिए बृजभूषण की ओर से बड़ी बात मुमताज ये कही गई है कि ये जो आरोप मेरे ऊपर लग रहे हैं, कोई तारीख नहीं बता पा रहे हैं, कोई दिन नहीं बता पा रहे हैं ये पहलवान कि किस दिन ये हुआ। तो ये बात भी इस वीडियो के माध्यम से कही गई है। आपके पास ये वीडियो होगी इस समय, जो चाहेंगे हमके दर्शकों को भी सुना दी जाए। इस समय बृजभूषण की ओर से ये एक और वीडियो है जो जारी की गई है और इस वीडियो के माध्यम से भी वही बात बृजभूषण कह रहे हैं।
जी।
उन्होंने कहा है कि मैं मरना पसंद करूंगा, ऐसे आरोप लग रहे हैं, अगर जिस दिन आरोप तय हो गया मैं फांसी पर लटक जाऊंगा।
जी अवंतिका, ये वीडियो में क्या कहा बृजभूषण ने, ये भी हम अपने दर्शकों को जरूर दिखाएंगे। वैसे भी आपको अवंतिका ये आ, हम हमने अपने दर्शकों तक लगातार पहुंचाया कि इस पूरे मामले में अब तक लगातार क्या अपडेट हैं। इधर आपको ये भी बता दें कि जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना पंद्रहवें दिन भी जारी है। जंतर मंतर पर जाने के लिए रोहतक से भी विभिन्न खापों के चौधरी निकल गए हैं और खापों के साथ काफी संख्या में किसान भी दिल्ली गए हैं। बृजभूषण शरण की तुरंत गिरफ्तारी की मांग की जा रही है। जंतर मंतर पर धरने पर बैठे खिलाड़ी समर्थन में अब खाप पंचायतें भी सामने आ गई। खाप पंचायतों ने स्पष्ट कर दिया है कि वो खिलाड़ियों को पूरी तरह से समर्थन देते हैं और वो खिलाड़ियों के साथ मिलकर आर पार की लड़ाई लड़ने के मूड में है। हरियाणा भर से करीब सत्तर खाप पंचायतें महम के ऐतिहासिक चबूतरे पर इकट्ठा हुई। खाप पंचायतों ने मिलकर ये बड़ा फैसला लिया और अब जंतर मंतर की तरफ कूच कर लिया गया है। इस बीच आपको ये भी बता दें कि खिलाड़ियों के प्रदर्शन के बीच बजरंग पूनिया ने बयान दिया। उन्होंने समर्थन करने वालों का शुक्रिया अदा किया और समर्थन करने आए लोगों से अपील की कि शांतिपूर्ण तरीके से धरना दें, ये देश के सम्मान की लड़ाई।
देखिए, सभी का धन्यवाद है जो हमारे लोग सपोर्ट में आ रहे हैं और आज पूरे देश में ये चीज़ चर्चा में है कि भाई अगर हमारी बहन बेटियां ही सुरक्षित नहीं है तो हम कैसे घर में बैठ सकते हैं। आज ये बेटियां हैं, कल कोई और बेटी होगी, बहन होगी, तो ये सोचने का विषय पूरे देश के लिए। और मैं जो हमारे समर्थन में आ रहे हैं उनसे भी यही बोलूँगा कि शांतिपूर्वक हमें आना है, शांतिपूर्वक हमें धरना करना है, ना कि कोई उपद्रव करना है, क्योंकि ये देश की बेटियों की इज्जत मान सम्मान की लड़ाई है और देश की भी सम्मान की लड़ाई है। और मैं पुलिस प्रशासन से भी यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आने वाले जो हमारे समर्थक उनको परेशान ना करें, उनको शांतिपूर्वक आने दें।
पूनिया जी, कहाँ से कहाँ कहाँ से लोग आ रहे हैं, क्या जानकारी आप लोगों के पास पहुंची है?
देखिए, पूरे देश से आ रहे हैं। अब मैं वहाँ से यहाँ तक आया हूँ, उसमें मुझे राजस्थान से मिले हैं, इंदौर से भी मिले हैं, तो महाराष्ट्र से भी मिले हैं, तो हर जगह से, यूपी से हैं, हरियाणा से हैं, तो हर जगह से लोग आ रहे हैं पूरे देश से।
अवंतिका का रुख करें एक बार फिर यहाँ। अवंतिका, बजरंग पूनिया ने न सिर्फ लोगों से शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन में हिस्सा लेने की अपील की, बल्कि उन्होंने एक और ऐलान किया। उन्होंने शाम को एक कैंडल मार्च निकालने की भी बात की है। यानी पहलवान अपनी मांगे मनवाना चाहते हैं शांतिपूर्ण तरीके से, शांतिपूर्ण अंदाज में। इससे पहले ये भी कहा गया था पहलवान खिलाड़ियों की तरफ से कि उन्हें किसी किस्म की कोई राजनीतिक, कोई सियासी सपोर्ट नहीं चाहिए, लेकिन पहलवानों की आवाज में आवाज मिलाने के लिए खुद लोगों के यहाँ चलकर पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है। अवंतिका,
बिल्कुल जाहिर तौर पर देखिए, जब से पहलवान बैठे हैं लगातार समर्थन जो है वो उन्हें मिल रहा है। बड़ी बात यह है मुमताज की इस बार पहलवानों ने ये साफ कर दिया था पहले दिन से ही कि जो भी उनके समर्थन में आना चाहते हैं वो उनको समर्थन देने के लिए पहुंच जाए। यानी कि पिछली बार जिस तरह से हमने देखा, आपको भी याद होगा कि पिछली बार साफ कह दिया था खिलाड़ियों ने कि कोई भी राजनीतिक पार्टी यहाँ पर ना आए, हमने ये राजनीतिक मंच नहीं है, ये कोई राजनीतिक नहीं है हमारा मुद्दा, ये सिर्फ हमारी जो बृजभूषण के खिलाफ लड़ाई है, लड़ाई ये सरकार से भी नहीं है। लेकिन इस बार खिलाड़ियों ने ऐसा ऐसी कोई यहाँ पर लाइन नहीं खींची, यानी कि किसी राजनीतिक पार्टी को आने से मना नहीं किया। उन्होंने कहा पूरे देशवासियों से, सभी से अपील कर रहे हैं कि जो भी आना चाहते हैं उन्हें समर्थन देने के लिए आप आए, क्योंकि जिस तरह से विनेश ने पहले भी कहा था कि हमारे साथ खेल गए हैं, ये हमें भरोसा था लेकिन हमारे साथ खेल गए हैं, तो इस बार देखिए इसलिए भारी संख्या में जब खिलाड़ियों ने आह्वान किया तो उसके बाद में ये जन समर्थन बढ़ रहा है। लेकिन एक चीज और मुमताज, अगर आपने नोटिस की होगी कि प्रदर्शन जिस तरह से ये चल रहा है, तो अभी जो ग्यारहवें दिन हुआ देर रात को जिस तरह से जंतर मंतर पर जो हंगामा हुआ था, हमने देखा था पुलिस वर्सेस पहलवान, ये पूरा मामला हुआ था। उससे पहले का प्रदर्शन और उसके बाद का, उसके बाद अब आप देखिए समर्थन जो है वो और भी ज्यादा बढ़ रहा है, संख्या जो है वो और ज्यादा जंतर मंतर पर पहुंच रही है। जिस तरह से आज भी किसान और खाप चौधरी जो है वो भारी संख्या में पहुंचे हैं, महापंचायत हो रही है, कैंडल मार्च जो है वो जगह जगह निकाले जा रहे हैं। सिर्फ हरियाणा नहीं बल्कि देश में अलग अलग जगहों से कैंडल मार्च की तस्वीरें अब सामने आ रही हैं। आज शाम को भी कैंडल मार्च का आह्वान किया गया है। इसके साथ ही इस यहाँ पर ये जो हंगामा हुआ जंतर मंतर पर, उसके बाद से ही हमने देखा कि कई जगह टोल जो है वो भी फ्री कराए गए और उसके बाद कहीं ना कहीं अब और ज्यादा तेज ये होता हुआ मुमताज अभी नजर आ रही है जो पूरा धरना है खिलाड़ियों का।
हम्म ठीक है अवंतिका, आपने और तस्वीर अब इसके बाद और भी ज्यादा बड़ी होती हुई नजर आ रही है। अवंतिका, आप बनी रहे हमारे साथ, कुछ और अपडेट्स हमारे पास वो अपने दर्शकों तक पहुंचा दें। बृजभूषण शरण ने एक वीडियो जारी किया जिसका जिक्र मैंने अवंतिका से अभी किया और अपनी इस वीडियो के जरिए बृजभूषण ने कहा कि ये लड़ाई मैं आपके जूनियर बच्चों के लिए लड़ रहा हूं। ये कहानी क्यों बनाई गई है ये बाद में पता चलेगा। इस बीच आपको ये भी बता दें कि खाप पंचायतों के दिल्ली पहुंचने से पहले ये वीडियो जारी किया था बृजभूषण शरण सिंह ने। तो आइए आपको भी ये वीडियो दिखाते हैं जिसके जरिए बृजभूषण ने ये तमाम बातें कही।
हो, कभी मैंने इनको फोन किया हो। और चाचा ताऊ, ये जो मेरे ही बच्चे मेरे ऊपर आरोप लगा रहे हैं, ये दिन भी नहीं बता पा रहे हैं कि कौन सा दिन था, कौन सा तारीख था, कौन सा समय था। चाचा ताऊ, क्या कहूं मैं, कैसी कहानी बनाई, क्यों बनाई, ये बाद में आपको पता चलेगा। क्योंकि जो लड़ाई मैं लड़ रहा हूं, जिससे ये बीत चुके पहलवान नाराज हैं, ये लड़ाई मैं आपके जूनियर बच्चों के लिए लड़ रहा हूं।
तो ये वो वीडियो है अवंतिका जो हमने जब से ये वीडियो सामने आया तब से लगातार अपने दर्शकों को दिखाई है। इसमें कह रहे हैं बृजभूषण की ये कहानी क्यों बनाई गई ये भी बाद में सामने आ जाएगा, लेकिन इस वीडियो के सामने आने के बाद अवंतिका ये जरूर समझ में आता है कि जिस तरह से खिलाड़ी लामबंद हो गए हैं जंतर मंतर पर, जिस तरह से खाप पंचायतों का, किसानों का, अलग-अलग सामाजिक संगठनों का साथ खिलाड़ियों को मिल रहा है, उसने बृजभूषण सिंह की परेशानी में जरूर इजाफा कर दिया है।
जी। मुमताज, देखिए अगर आप देखेंगे भी कि बृजभूषण जो वीडियो जारी कर रहे हैं, इससे पहले भी आई और ये अभी भी वीडियो आई, उनके चेहरे पर परेशानी कहीं ना कहीं साफ नजर आ रही है, दबाव है, तनाव है, वो उनके हाव भाव से, उनके चेहरे से नजर आ रहा है कि इस तनाव में इस समय है। और जो कहानी की बात बृजभूषण कर रहे हैं इस वीडियो के जरिए, देखिए बार बार बृजभूषण शुरुआत से ही दीपेंद्र हुड्डा का नाम है इस मामले में जो सीधे तौर पर ले रहे हैं कि ये दीपेंद्र हुड्डा करवा रहे हैं और ये दरअसल WFI पर हावी होना चाहते हैं। आपको क्या लगता है मुमताज, इस समय देखिए ये जो हाव भाव है बृजभूषण के, ये उनका जो नया वीडियो अब आया है, इसे देखकर आपको क्या लग रहा है कि वो, वो जो परेशानी है, वो जो दबाव जो जंतर मंतर पर इकट्ठा होकर लोग बना रहे हैं, वो नजर आ रहा है कहीं ना कहीं?
हम्म
देखिए ट्रांसफर तो हो रहा है।
हम्म बिल्कुल ठीक कहा आपने अवंतिका, और उसी का ये नतीजा है, उसी दबाव का नतीजा है कि इस तरह का ये वीडियो लेकर आना पड़ा बृजभूषण को।
जी।
आप बनी रहे अवंतिका हमारे साथ, कुछ और अपडेट है हमारे पास, अपने दर्शकों तक पहुंचा दें। हम बता दें आपको कि बृजभूषण शरण सिंह के आवास की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। दिल्ली स्थित बृजभूषण के आवास के बाहर सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया है। बता दें आपको ये भी कि बृजभूषण की गिरफ्तारी का मुतालबा, गिरफ्तारी की मांग लगातार तेज होती जा रही है। बृजभूषण के इस्तीफे की भी जोर शोर से मांग की जा रही है। एक और बड़ा अपडेट भी है, धरने पर बैठे पहलवान आज कैंडल मार्च निकालेंगे। जंतर मंतर पर धरने पर पहलवान बैठे हैं जो कैंडल मार्च निकालने की बात कह रहे हैं। बजरंग पूनिया ने एक ट्वीट कर देशवासियों से अपील की है कि शाम सात बजे कैंडल मार्च निकालें देश के लोग। न्याय की इस लड़ाई में पूरे देश में कैंडल मार्च निकालेंगे। यह आह्वान बजरंग पूनिया की तरफ से किया गया है एक ट्वीट के जरिए। बजरंग पूनिया ने एक ट्वीट कर देशवासियों से अपील की है, शाम सात बजे कैंडल मार्च निकालने की अपील की गई है। बजरंग पूनिया ने कहा कि ये न्याय की लड़ाई है और पूरा देश शाम को कैंडल मार्च निकालकर इस लड़ाई में हमारा साथ दें। तो ये ट्वीट देख रहे हैं अपने टीवी स्क्रीन पर। बजरंग पूनिया ने जो किया है, आज शाम को सात बजे पूरे देशवासियों से अपील है कि अपने भारत की बेटियों की न्याय की इस लड़ाई में एक साथ पूरे देश में कैंडल मार्च निकालेंगे। अवंतिका का रुख एक बार फिर करेंगे तो अवंतिका, दोनों ही सूरत हाल सामने है। खिलाड़ियों का गुस्सा बढ़ता जा रहा है, उनकी नाराजगी भी बढ़ रही है, क्योंकि बार-बार मांग कर रहे खिलाड़ी कि बृजभूषण का इस्तीफा लिया जाए और साथ ही साथ इंसाफ की लड़ाई लंबी ले जाने की भी बात हो रही है। इधर बृजभूषण एक वीडियो जारी करके अपनी सफाई भी पेश कर रहे हैं। क्या लगता है अवंतिका, इस पूरे मामले में नैतिक बुनियाद पर भी कुछ चीजें बनती हैं? बृजभूषण खुद सामने आकर कम से कम यही कह दें, ठीक है जांच करवा लें, अगर कसूरवार हो तो जो कार्रवाई हो सकती है वो करें।
बिल्कुल, देखिए जांच करवा लें ये बात तो शुरू से कही जा रही है, लेकिन इस समय जांच में सहयोग कितना हो ये भी देखने वाली बात हो, क्योंकि देखिए खिलाड़ी जो है वो शुरुआत से ये भी कह रहे हैं मुमताज कि अगर बृजभूषण इस पद पर बने रहते हैं तो जांच को वो प्रभावित कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज हुआ है और पॉक्सो एक्ट के तहत गिरफ्तारी बनती है।
हम्म।
यहाँ पे तो इस्तीफा भी नहीं हुआ है अभी तक बृजभूषण का। लेकिन एक चीज और है कि बृजभूषण का इस्तीफा क्यों नहीं हो रहा है, ये सवाल तो जाहिर तौर पर है। लेकिन जब पहली जनवरी के महीने में भी पहलवान बैठे थे जंतर मंतर पर अपना अपने धरने के साथ अपनी आवाज को उठाते हुए, उस समय जो बृजभूषण था काफी एरोगेंट उनका एटीट्यूड था और उस समय बृजभूषण की ओर से ये कहा गया था इस्तीफा तो नहीं दूंगा, जिसको जो उखाड़ना है उखाड़ ले। और उस समय कहीं ना कहीं ये जो है लग रहा था और ये चीजें थी कि शायद बृजभूषण का इस्तीफा लिया नहीं जा सकता है। यहाँ पर कुछ ना कुछ पेचीदगी की बात भी उस समय सामने आई थी। लेकिन अभी एफआईआर दर्ज हुई है, उसके लिए भी सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा था, याचिका दाखिल करनी पड़ी थी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के कहने से पहले ही कह दिया दिल्ली पुलिस ने कि हम एफआईआर दर्ज कर रहे हैं, लेकिन इसमें जांच कहां हो रही है। पहलवान तो ये तक भी कह रहे हैं कि जिन लड़कियों ने, जिन महिला पहलवानों ने, सात महिला पहलवान हैं जिन्होंने ये एलिगेशन लगाए, जिन्होंने जिनके आरोप है, जो कह रही हैं कि हमारे साथ में सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है, हमें असॉल्ट किया गया है, तो उनके बयान तो आप दर्ज करें। जांच कैसे बढ़ेगी दिल्ली पुलिस के आगे? जो पीड़ित हैं उनके बयान तो दर्ज होंगे ना सबसे पहले, तो अभी तक वो बयान भी दर्ज नहीं हुए हैं।
हम्म।
जो ये पहलवानों की ओर से खुद ही कहा जा रहा है कि इस समय बयान तक भी दर्ज नहीं हुए हैं, तो दिल्ली पुलिस जांच किस दिशा में कर रही है?
हम्म। जी ठीक है अवंतिका, आप बनी रहे हमारे साथ। एक और अपडेट है हमारे पास। हरियाणा दिल्ली बॉर्डर पर पुलिस ने सख्ती बढ़ा दी है। पुलिस गाड़ियों की चेकिंग कर रही है। किसान और खाप पंचायतों के प्रतिनिधि लगातार दिल्ली कूच कर रहे हैं और हर गतिविधि पर पैनी नजर रखी जा रही है। सोनीपत, कुंडली, सिंघू बॉर्डर पर सख्ती बरती जा रही है। बहादुरगढ़ टिकरी बॉर्डर पर भी पुलिस अलर्ट है। गुरुग्राम में भी पुलिस गाड़ियों की लगातार चेकिंग कर रही। तो तस्वीरें आपको दिखाएंगे अलग अलग जगहों से किस तरह से सख्ती के साथ पूछताछ करके ही गाड़ियों को आगे जाने दिया जा रहा है। दिल्ली से सटे तमाम बॉर्डर्स पर पुलिस की तरफ से जबरदस्त सख्ती इख्तियार की गई है। जबरदस्त चेकिंग भी की जा रही है गाड़ियों की। बता दें आपको कि पुलिस की तरफ से आज दिल्ली कूच की इजाजत मिल गई है किसानों और खाप पंचायतों को।
पुलिस की तैनाती अगर हुई है तो वो सुरक्षा को मद्देनज़र रखते हुए हुई है, ताकि आम जन को किसी तरह का कोई नुकसान ना हो, आम जन का विश्वास बना रहे लॉ एंड ऑर्डर में, तो लॉ एंड ऑर्डर का इशू कोई डिस्ट्रॉय ना हो जाए, इस वजह से हम यहाँ खड़े हैं बॉर्डर पे।
तो तमाम अपडेट हम लगातार आप तक पहुंचा रहे हैं। खिलाड़ियों का ये प्रदर्शन अब बड़े पैमाने पर सुर्खियां बटोरता जा रहा है। अवंतिका हमारी साथी मुसलसल हमारे साथ बनी हुई हैं तमाम चर्चाओं के लिए। अवंतिका, अब इस पूरे मामले के बाद ये कहना गलत नहीं है कि ये मामला बहुत लंबा चलने वाला है, बहुत लंबा जाने वाला है, क्योंकि ना तो बृजभूषण एक कदम पीछे हटने को तैयार हैं और ना ही खिलाड़ी इससे कम पर कोई समझौते के लिए राजी हैं कि बृजभूषण शरण सिंह का इस्तीफा लिया जाए, उसको गिरफ्तार किया जाए।
बिल्कुल मुमताज, और देखिए सबसे बड़ी बात है कि सरकार जिस तरह से चुप्पी साधे हुए है, अब सरकार के एंड से ऐसा लग रहा है कि मानो अब अभी तक भी, क्योंकि आप देखेंगे अनुराग ठाकुर के अगर बयान सामने आए तो उन्होंने कहा था कि हमने तो एफआईआर भी दर्ज की है, हम बात भी कर रहे हैं, खिलाड़ी कहते हैं कि बातचीत उनकी तरफ से अब हो ही नहीं रही है। तो ये मामला जाहिर तौर पर लंबा लग रहा है कि चलने वाला है, क्योंकि एक तरह से स्टैंड स्टिल पोजीशन जो बोलते हैं कि ठहराव वाली स्थिति वो आ गई है। खिलाड़ी भी अड़े हैं, ब्रजभूषण इस्तीफा नहीं दे रहा है और सरकार भी चुप है। तो इस सिचुएशन में इस समय ये पूरा धरना जो है वो पहुंच गया है। हालांकि इसी बीच में देखिए अब इस धरने को और तेज करने की तैयारी चल रही है। आज जंतर मंतर पर राकेश टिकैत पहुंचे, नरेश टिकैत पहुंचे। यहां से राकेश टिकैत की ओर से कहा गया है कि भूत उतारना पड़ेगा। अब पहलवानों के बीच जाकर वो जमकर बरसते हुए सरकार पर नजर आए हैं और उनकी ओर से और भी बड़ी बातें हैं जो इस दौरान कही गई हैं।
हम्म
भारतीय किसान यूनियन ने अर्थियां फूंकने तक का ऐलान जो है वो अब यहाँ जंतर मंतर से कर दिया है। तो और कैंडल मार्च का आह्वान खुद बजरंग पुनिया की ओर से आज किया गया है।
हम्म हम्म
तो ऐसे में इस प्रदर्शन को, इस धरने को और ज्यादा बढ़ाने की दिशा में अब आगे बढ़ा जा रहा है।
हम्म अवंतिका, फिर एक बार बनी रहे आप हमारे साथ। एक और अपडेट है हमारे पास, खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर कृषि मंत्री जेपी दलाल ने बयान दिया है। हरियाणा के कृषि मंत्री ने कहा कि आंदोलन का सभी को हक है, जायज मांग सभी की पूरी होती है, चाहे वो किसान हो या फिर खिलाड़ी।
लोकतंत्र में आंदोलन करने की छूट सबको दी है, लेकिन जो जायज़ है, कानून सम्मत बात है, हर आदमी की बात को हम स्वीकार करते हैं, चाहे किसान की बात हो, चाहे खिलाड़ी की बात हो, चाहे किसी और वर्ग की बात हो। हमने हमेशा जो है लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में विश्वास रखते हुए लोगों की सेवा करने का बीड़ा उठा रखा है।
अवंतिका, आपने भी सुना कृषि मंत्री ने क्या कहा और सरकार के लोगों की तरफ से इस तरह के बयान लगातार सामने आए हैं कि लोकतांत्रिक निजाम है, यहाँ सबको अपने हक की बात करने का अधिकार है, ये लोकतंत्र है, जायज मांगे सबकी पूरी की जाएंगी। इन सब चीजों को देखते हुए अवंतिका, जो सवाल अभी इससे पहले की चर्चा में आपने उठाया, कम से कम नैतिक बुनियाद पर ही बृजभूषण शरण का इस्तीफा ले लिया जाता।
बिल्कुल बिल्कुल जाहिर तौर पर देखिए ब्रजभूषण को भी, अगर ब्रजभूषण इतनी बड़ी बातें करते हैं, ब्रजभूषण कहते हैं कि आ, उन, उनके साथ उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया है, वो खुद को पाक साफ कहते हैं और कहते हैं कि अगर आ, मेरे खिलाफ ऐसा प्रूव हो गया या ऐसा सबूत मिल गए तो मैं फांसी पर लटक जाऊंगा। तो ब्रजभूषण को भी ये सहयोग करना चाहिए कि आप जांच कर लीजिए, जांच में क्या सामने आता है उस रिपोर्ट के आधार पर आगे का फैसला ले लेंगे। लेकिन जांच, क्योंकि बेटियां इतने बड़े एलिगेशन मेरे मेरे ऊपर लगा रही हैं, अपनी बेटियां अपने बच्चे वो कह रहे हैं, अगर तो अगर इतने बड़े आरोप लगा रही हैं तो उनकी संतुष्टि के लिए ही सही इस समय इस्तीफा देकर कम से कम एक कदम आगे बढ़ाकर जांच पूरी होने तक का इंतजार, अगर पहलवान गलत है तो वो गलत सामने आएंगे, अगर ब्रजभूषण गलत है तो वो सामने आएगा, तो कम से कम ये दूध का दूध पानी का पानी तो होगा, लेकिन यहाँ जांच ही आगे नहीं बढ़ रही है अभी तक।
हाँ। हम्म। जी जी। बिल्कुल आपने ठीक कहा अवंतिका, अब ये वक्त पर ही छोड़ा जा सकता है कि आखिर इस पूरे मामले में होगा क्या, किसकी जद्दोजहद कितना रंग लाती है। अवंतिका, आपका बेहद शुक्रिया इस काफी अहम गुफ्तगू के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है और इस बीच बड़ा अपडेट ये है कि दिल्ली और पंजाब और कुछ और रियासतों से भी किसानों और खाप पंचायतों के प्रतिनिधियों का दिल्ली पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है। इस बीच पहलवानों को लगातार समर्थन भी मिल रहा है।